असलामु अलेकुम, वेलकम टू माइ किचन आज मैं आपके साथ शेर करूंगी चावल के आटे के पापड बनाने का सबसे आसन तरीका इसे हम परफेक्ट मेजर्मेंट के साथ बनाते हैं तो चावल के पापड हमारे कभी भी खराब नहीं होते हैं पूरे साल के लिए चावल के पापड हम जब भी बनाते हैं तब सबको एक ही common problem आता है कि पापड का तूट जाना और पापड का लाल हो जाना पराज हम ये चावल के पापड स्टेप बाइ स्टेप ट्रेडिशनल तरीके से बनाएंगे जिसे के कोई भी इसे बहुत ही आसानी से बना पाएगा और बिल्कुल सफेद आपके पापड बन के तयार होगे जिसे आप रोष्ट करके भी खा पाएंगे और इसे खीचिया पापड भी कहा जाता है और ये पूरे साल के लिए खराब भी नहीं होगे चावल के पापड बनाने के लिए यहाँ पे एक किलो मैंने चावल का आटा ले लिया है और चावल का आटा ये पतिली में उपर तक आ गया है तो आप भी इसी तरीके से एक पतिली का माप सेट कर लीजिये ताकि आगे हमें पता चले कि हमें पानी कितना लेना है और चावल के आटे को हमें छान के लेना है और ये चावल का आटा आप चावल को पिषवा के भी ले सकते हैं या तो मारकेट में जो रेडी मेट आता है वो भी ले सकते हैं अब हमें मसालो का perfect measurement दिखना है जिसे कि आप आसानी से चावल के पापड बना पाओ तो देखिए एक किलो चावल के आटे के सामने हमें 20 ग्राम नमक लेना है और 20 ग्राम हमें पापड खार लेना है पापड बनाने में सबसे मेन इंग्रीडियन्स ये पापड खार ही है और ये मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाता है एक चमच अजवाईन और एक चमच जीरा लेना है और दो चमच हमें सफेद तिल लेने है अब हमें 12-15 हरी मिर्च ले लेनी है और जब भी हम पापड बनाएं तब हमें तीखी वाली ही हरी मिर्च लेनी है क्योंकि इससे ही हमारे पापड बहुत ही टेस्टी बनते है और यह मिर्ची को हमें मिक्सी में दरदरा सा पीस लेना है चलिए अब हम एक बड़ा सा पतिला ले लेंगे अब हम वही पतिली ले लेंगे जिससे हमने चावल का आटा मेजर किया था तो देड़ पतिली भरके हमने पानी ले लेना है याने हमने जितना चावल का आटा लिया है उससे देड़ गुना हमें पानी लेना है तो ये बड़े पतीले में मैंने देड़ गुना पानी टाल दिया है, अब पतीले को हम गैस पे चड़ा देंगे, और गैस की फ्लेम को हम हाई रखेंगे, पानी थोड़ा सा गरम हो जाए, उसके बाद हम इसमे नमक डाल देंगे, तो ये हमारा 20 ग्राम नमक है तो इसे हम घर की regular चम्मच में भरेंगे तो दो चम्मच हमारा ये नमक होगा तो 20 ग्राम नमक को आप इस तरीके से मेजर कर सकते हैं तो इसी तरीके से हम पापड खार को भी चम्मच से मेजर कर लेते हैं तो ये पापड खार वजन में बहुत ही हलका होता है और ये मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाता है तो ये भी हमारा दो चमजबर के हो गया है तो नमक और पापड खार को हम बराबर से मेजर करके डालते हैं तो पापड हमारे पूरे साल के लिए कभी भी खराब नहीं ह होते हैं और पापड भी हमारे बहुत ही अच्छे बनते हैं अब हम अजवाइन और जीरा ढाल देंगे और सथ में हम तील वह डाल देंगे और हरी मिर्ची को हमें इस तरीके से दरदरासा पीस लेना है तो हरी मिर्ची को भी हम डाल देंगे एक बार अच्छे से हिला लेना है अब 10 मिनिट हम इसे कबर करके उबलने देंगे जिसे के जीरा, अजवाइन, हरी मिर्ची, सारे मसालों का टेस्ट पानी में अच्छे से आ जाए तो देखे, पानी हमारा उबलना सुरू हो गया है तब हम इसे कंप्लिट 10 मिनिट डख कर उबलने देंगे 10 मिनिट के बाद हम इसे खोल कर चेक कर लेंगे तो बहुत अच्छे से हमारा पानी यहाँ पर उबल गया है तब हम गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और ये पानी को सिर्फ एक से 2 मिनिट के लिए ही ठंडा होने देंगे और ये पानी को हिला करके एक ग्लास जितना पानी हमें अभी निकाल लेना है तो ये पानी हमें इसलिए अभी निकालना है क्योंकि चावल के आटे में कभी पानी कम जाता है तो कभी ज्यादा जाता है तो ये पानी हम निकाल लेते हैं और जरूरत लगेगी तो ही हम इसे यूज करेंगे अब ये हमारा जो 1 किलो चावल का आटा है उसे हम ये मसाले वाले पानी में डाल देंगे और बेलन से हमें इस तरीके से इसे मिक्स करना है और चावल के आटे को हमें थोड़ा-थोड़ा करके नहीं डालना है एक साथ ही हमें चावल के आटे को ये पानी में डाल देना है और फटाफट बेलन्स से इस तरीके से mix करते जाना है तो देखें आठे में पानी की जरूरत लगती है तो जो पानी हमने निकाल लिया था वो इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसे हिला लेंगे और ये प्रोसेस हमें गरम गरम पानी में ही करनी है नहीं ता आटे में लंज पढ़ जाएगे और हमारे पापट अच्छे नहीं बनेंगे तो देखे हमारा आटा पानी में अच्छे से मिक्स हो गया है और अभी भी ये बहुत ही गरम है तो अब हम एक बड़े से परात में एक प्लास्टिक सीट को इस तरीके से काट के रखतेंगे और ये गरमा गरम आटा हम इसके उपर डाल देंगे मार्केट में से हम चावल गे हूँ जिस प्लास्टिक की बोरी में लाते है उसको ही मैंने काट के ले लिया था क्यूंकि इसके उपर हम चावल का आटा बहुत ही अच्छे से मसल पाते है तो बस इसी तरीके से हम चावल के आटे को अच्छे से मसल लेंगे और इस तरीके से आटा भी हमें हाथों में गरम नहीं लगेगा और मैं ये जो आपको दिखा रही हूँ बस ऐसे ही आपको भी आटे को मसल ना है तो देखे चार से पांच मिनिट मैंने इसे अच्छे से मसल लिया है तब हम हाथों में थोड़ा सा इस तरीके से तेल लगा लेंगे और थोड़ा सा आटा हम इस तरीके से हाथों में ले लेंगे और इस तरीके से थोड़ा इसे दबा के बीच में इस तरीके से हॉल कर देना है और इसी तरीके से हम सारे आटे को रेडी कर लेंगे तो देखें सारे आटे की इस तरीके से मैंने बड़ी बड़ी लोई बना ली है तो अब हमें इसे स्टीम करना है तो उसके लिए मैंने यहाँ पे बड़े पतीले में इस तरीके से पानी गर्म करने रख दिया है पानी थोड़ा सा गर्म हो जाए उसके बाद हमें इस तरीके से स्टेंड रख देना है और इसके उपर हम एक प्लेट रख देंगे अब पानी हमारा अच्छे से उबलने लगे उसके बाद हमने ये जो लोई रेडी कर ली थी इसे हम इस तरीके से रख देंगे और इसे हमें पूरी 25 मिनिट तक स्टीम करना है इसलिए पानी हम थोड़ा ज्यादा ही रखेंगे और अभी मैंने आधे हिस्से की ही लोई इसमें रखी है तो चलिए अब हम इसे कवर करके 25 मिनिट तक स्टीम कर लेते है और गैस की फ्लेम को हाई रखना है 25 मिनिट के बाद हम चेक कर लेंगे तो आप आटे का कलर देख सकते है पहले से ये थोड़ा चेंज हो गया है याने आटा हमारा अच्छे से स्टीम हुआ है और अगर आपको समझ में नहीं आता है कि आपका आटा अच्छे से स्टीम हुआ है या नहीं तो इस तरीकी से लोई को तोड़के देख लेंगे तो अगर हमारा आटा अच्छे से स्टीम नहीं हुआ होगा और कच्चा होगा तो बीच में यहाँ पे आपको आटा सफेद कच्चा दिखेगा पर अभी आप देख सकते हैं हमारा आटा अच्छे से स्टीम हो गया है तो यह आटे को हमें फिर से मसलना है तो फिर से हम वही प्लास्टिक सीट पे ये सारा आटा हम डाल देंगे और थोड़ा सा हम इस तरीके से तेल डाल देंगे अब ये गर्मा गरम आटे को हमें फिर से इस तरीके से मसल लेना है तो चावल का आटा अच्छे से स्टीम होना बहुत ही जरूरी है अगर आपका आटा अच्छे से स्टीम नहीं हुआ होगा तो पापड बनाने के बाद वो फट जाते है और पापड में क्रैक आ जाती है और ये गर्मा गरम आटे को इस तरीके से मसलना भी बहुत ही जरूरी है मसलने से हमारे पापड क्रैक बिना के बहुत ही अच्छे बनते है तो देखे दो मिनिट के बाद मेरा आटा अच्छे से मुलायम हो गया है तो इसमें से हम मीडियम साइज की इस तरीके से लोई बना लेंगे और ये गरमा गरम लोई को हम इस तरीके से डिब्बे में रख देंगे जिससे के आटा हमारा ठंडाना हो जाए तो देखे यहाँ पर सारी लोई में ने बना ली है तो चलिए इसमें से अब हम पापड बेल लेते है तो इसमें से हम एक लोई ले लेंगे और दुसरी हम डख के रख देंगे अब एक प्लास्टिक सीट को इस तरीके से गोल काट के ले लेंगे और इसके उपर हम थोड़ा सा इस तरीके से तेल लगा लेंगे अब लोई रख के बेलन पे थोड़ा सा तेल लगा के पापड बेलेंगे तो देखे मैं आपको ये जो दिखा रही हूँ इस तरीके से बेलन को आपको गुमाते जाना है किनारों पे हम इस तरीके से बेलन को गुमाएंगे तो पापड बड़ा होता जाएगा और किनारे भी पतली रहेगी तो देखे बहुत ही आसानी से हमारा पापड बन गया है तो ये प्लास्टिक के साथ ही हम पापड को उठा के प्लेट पे इस तरीके से रख देंगे और प्लास्टिक निकालके दूसरा पापड भी इसी तरीके से बेल लेंगे और अगर आपको पापड रोस्ट करके खाना है तो पतला बेलना है और फ्राइ करके खाना है तो पापड को थोड़ा ठीक बेलना है तो इस तरीके से पापड हम बनाते जाएंगे और एक के उपपर एक रखते जाएंगे तो दीखे सारे पापड मैंने बेल लिये है तो अब पापड को हम प्लास्टिक के सीट के उपर सुखा देंगे और पापड को हमें बहुत ज्यादा तेज दूप में नहीं सुखाना है पापड को हमें एक दिन के लिए घर में ही पंखे के नीचे या तो छाओं में सुखाना है तो चली इसी तरीके से हम सारे पापड को सुखा ल सुखने के बाद पापड को हमें कॉटन के कपड़े से साफ कर लेना है ताकि उपर का जो ज्यादा तेल होता है वो निकल जाए और दूल मिट्टी वगेरा भी साफ हो जाए तो देखिए आप देख सकते हैं बहुत यह अच्छे हमारे चावल के पापड बने हैं और एक भी प दूद जैसे सफेद बने हैं तो आप यह चावल के पापड को फ्राइ करके भी खा सकते हैं और इस तरीके से गैस के उपर रोष्ट करके भी खा सकते हैं तो अगर आप साल भर के लिए श्टोर करने के लिए चावल के पापड बना रहे हो तो एक बार मेरे यह तरीके से आपके चावल के पापड दूद जैसे सफेद और क्रिस्पी बनेंगे और साल भर के लिए चावल के पापड खराब भी नहीं होगे और ये इतना आपको आसान लगेगा कि हर साल आप इसी तरीके से बनाओगे तो आज की मेरे पापड की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो प सकते हुआ जहीं होगे होई रो पापड जो भी आपके कर दो आपत येश को राओ होगे हो बनाप